अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। मेरा नाम है तैमूर परवेज़। स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने ऑटोकैड 2007, ऑटोकैड 2015, इसके अलावा एमएस ऑफिस 2007 एंड 10 और ग्राफिक डिज़ाइनिंग में फोटोशॉप, कोरल ड्रा, इन पेज, इसके अलावा हमने जो है तो एमएस ऑफिस वगैरह पे और ऑटोकैड पे, इन सब पे हमने काम किया। और उम्मीद करता हूँ कि इससे पहले जितना भी मैंने आपको सिखाया और आपको सिखाने की कोशिश की, आपने वो सीखा होगा और उस पर आप प्रोफेशनली काम कर सकते होंगे। जैसे कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग में आप एक अच्छी ग्राफिक डिज़ाइनिंग कर सकते होंगे और उसके अलावा आपने ऑटो कैड में आप प्रोफेशनली, आप ऑटो कैड में आपको कोई भी मैप अगर कोई बताया जाता है, कोई भी आपको डायमेंशंस दी जाती हैं, तो आप इजीली उस पर काम कर सकते हैं। थ्री डी मॉडलिंग, आपके सामने कोई चीज़ पड़ी हुई है तो आप उसको थ्री डी मॉडलिंग अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा आप उस मटेरियल पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको मैंने एक प्रोफेशनली मैंने सिखाई हैं और उम्मीद करता हूँ कि आपकी सारी इन पे आपने अच्छी तरह से काम किया होगा और आप अच्छी तरह से इन पे काम कर सकते होंगे और इस पर प्रैक्टिस भी की होगी और प्रोफेशनली इसको अप्लाई भी करते होंगे। इन सारे जितने भी कोर्सेज मैंने आपको करवाए इनमें इनको आप प्रोफेशनली अप्लाई भी करते होंगे। अब हम वेब डिज़ाइनिंग में HTML फाइव और CSS3 पे काम करेंगे। HTML फाइव क्या होता है, CSS क्या होता है, इसके ऊपर हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे कि ये होता है क्या, इस पर किस तरह काम किया जाता है। तो स्टूडेंट्स, वेब डिज़ाइनिंग के लिए और भी काफ़ी सारे मार्केट में सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं, जैसे कि आप H T M L, H T M L जो होता है ये मार्कअप लैंग्वेज होती है, और इसके अलावा और भी काफ़ी सारे कोडिंग्स के लिए सॉफ्टवेयर भी अप्लाई किए जाते हैं। जैसे कि HTML के लिए कोई स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर नहीं होता, आप नोट पैड, नोट पैड प्लस प्लस, इसके अलावा भी काफ़ी सारे मार्केट में सॉफ्टवेयर अवेलेबल जिन पे आप काम कर सकते हैं। उसके अलावा आप HTML फाइव की कोडिंग जो होती है ये आप डायरेक्ट ड्रीम वीवर में भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप ड्रीम वीवर एक सॉफ्टवेयर है जिसके ऊपर आप कंप्लीट एक वेबसाइट डिज़ाइन कर सकते हैं, आप जोमला पे डिज़ाइन कर सकते हैं। इसके अलावा वर्ड प्रेस जो कि बहुत बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला एक सॉफ्टवेयर है जिस पे आप काम करते हैं, इस पे आप आसानी से इन पे काम आप कर सकते हैं। तो हम H T M L five C S S three के ऊपर डिस्कस करेंगे कि ये होता है क्या, इस पे काम कैसे किया जाता है। तो इससे पहले हम आ, आ, इससे पहले हम जो है वेब डिज़ाइनिंग जो है वेब डिज़ाइनिंग के ऊपर डिस्कस करते हैं कि वेब डिज़ाइनिंग क्या है, आ, इस पे कैसे काम करते हैं और वेब डिज़ाइनिंग से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको हम समझने की कोशिश करते हैं। आज के लेसन में हमने क्या क्या चीज़ देखनी है उसके ऊपर मैं आपको बताता हूँ। आज के लेसन में हम H T M L five and C S S three के ऊपर डिस्कस करेंगे और उसमें हम देखेंगे introduction to web designing, web designing का इंट्रोडक्शन देखेंगे, वर्ल्ड वाइड वेब का इंट्रोडक्शन देखेंगे, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर का लोकेटर या यूआरएल का इंट्रोडक्शन देखेंगे, web server, web page and web browser के ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे।
तो मैं अपनी जो है तो अब मैं आपको एक वेबसाइट ओपन करता हूँ, इसके ऊपर डिस्कस करते हैं, देखता हूँ क्या क्या चीज़ें। तो आज के लेसन में हमने जिस चीज़ के ऊपर डिस्कस करना है वो है इंट्रोडक्शन टू वेब डिजाइनिंग, कि वेब डिजाइनिंग क्या है, इसके ऊपर डिस्कस करते हैं। तो वेब डिजाइनिंग होती क्या है? तो स्टूडेंट्स, वेब डिजाइनिंग या आप डिजाइनिंग एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें आप डिफरेंट आइडियाज को आप उनको इकट्ठा करते हैं, उनकी कलेक्शन करते हैं, और वो कलेक्शन किस लिए की जाती है? एक मखसूस काम के लिए। आपने एक, आपका एक मकसद है कि मैं एक वेबसाइट डिजाइन करना चाह रहा हूँ, तो उसके लिए आप, आपके पास आपके जहन में डिफरेंट आइडियाज होंगे और उनको आप एक खूबसूरती के साथ उनको अरेंज करोगे, उन पे इम्प्लीमेंटेशन करोगे आ, किसी खास मकसद के लिए, तो उसको हम कहते हैं डिजाइन कहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा कि अपने पम्फलेट्स देखे होंगे मार्केट में, उसके ऊपर पूरी मार्केटिंग की हुई होती है, आ, या फिर पम्फलेट के अलावा देखें यहाँ पे आप देखें मेरे सामने एक जो आपको स्लाइड सामने नजर आ रही है, तो ये भी मैंने देखें डिजाइन किया हुआ है, इसमें अच्छे से मैंने ग्राफिक्स डाले हुए हैं, इसमें कलर मैंने अच्छा दिया हुआ है। उसके अलावा आप देखें इसका बैकग्राउंड जो है थीम कितना अच्छा है। उसके अलावा इसमें ग्राफिक्स में आप देखें एक आपको एक बॉटल नजर आ रही है, उसमें एक पंख सा पड़ा हुआ है और उस बॉटल में इंक है, तो पुराने ज़माने में इससे राइटिंग किया करते थे, लिखते थे कुछ भी। तो इस तरह का आप देखें एक अच्छा सा आपको एक डिज़ाइन आपको नजर आ रहा है, तो इसको आप बेसिकली डिज़ाइन कहते हैं। अब इसी डिज़ाइन में जब वेब डिजाइनिंग का नाम आता है तो वेब डिजाइनिंग क्या होती है? तो वेब डिजाइनिंग एक ऐसा ही प्रोसेस होता है कि वेब डिजाइनिंग में वेबसाइट को जब आप डिजाइन करते हो, आप आ, किसी भी चीज को प्रेजेंट करने के लिए जब आप उसको डिजाइन करते हो और वो आप जब डिजाइन करते हो तो उसे इलेक्ट्रॉनिक वेब पेज कहते हैं। जब आप इसको वेबसाइट को डिजाइन करोगे तो इलेक्ट्रॉनिक वेब पेज को कहा जाता है, which is used and user can access through the internet with the help of web browser, जिससे यूजर जो होते हैं वो इंटरनेट एक्सप्लोर की मदद की मदद से इंटरनेट एक्सप्लोर को यूज करके आपकी उस वेबसाइट को देख सकते हैं, उस वेबसाइट में एंटर हो सकते हैं। तो ये वेब डिजाइनिंग है। डिजाइन एक आप सिंपल सा हम कहते हैं ग्राफिक डिजाइनिंग हमने किया है, या फिर हम सिंपल डिजाइन, डिजाइन सिर्फ ये होता है कि आप अपने जहन में अपने कुछ आइडियाज यहाँ पे पास आप चाहते हो मेरी वेबसाइट में कलर ऐसे होने चाहिए, मेरी वेबसाइट के ऊपर जो कंटेंट्स हैं वो ऐसे होने चाहिए, उसमें यही चीज़ लिखी हुई होनी चाहिए। आ, उसके अलावा मेरी जो वेबसाइट है उसमें ग्राफिक्स, उसमें बैकग्राउंड ऐसे होने चाहिए। तो सारे आपके आइडियाज़ हैं। इन आइडियाज़ को जब आप इकट्ठा करते हो, और आप इकट्ठा इसलिए करते हो ताकि आपका जो यूज़र है या जो भी इंसान जो उसको देखे तो वो इस ग्राफिक की मदद से या इस चीज़ की मदद से कंप्लीट आपके आइडियाज़ को समझ सके कि आप क्या कहना चाह रहे हो, जैसे आपने किस मकसद के इसको यूज़ किया हुआ है। तो वो डिज़ाइन होता है। और यही यही जब डिज़ाइनिंग आप किसी वेबसाइट के ऊपर अप्लाई करते हो तो उसको आप वेब डिज़ाइनिंग कहते हो कि वेबसाइट को हम एक क्रिएट कर रहे हैं, उसमें डिफरेंट पेजेस वगैरह हमने क्रिएट किए हुए हैं, हम होम में होम में हमने ये ये चीज़ लिखनी है, अबाउट उसमें हम ये चीज़ लिखना चाह रहे हैं और उसमें अच्छे से थीम्स अप्लाई किए हुए हैं, तो उसको हम वेब डिज़ाइनिंग कहते हैं।
अच्छा, तो वेब डिजाइनिंग के लिए हमारे पास जो एलिमेंट्स होते हैं, एलिमेंट्स ऑफ वेब डिजाइनिंग जो होते हैं, इस एलिमेंट्स में सबसे पहले लेआउट है। तो लेआउट क्या होता है? लेआउट मीन खाका। आप जब भी कोई चीज़ बनाते हो तो आप उसका एक लेआउट बनाते हो, खाका सा बनाते हो, आप रफ आप खाका बनाते हो, रफ आप किसी पेज के ऊपर लेआउट बनाते हो, या फिर आप सोचते हो कि मेरे पास जो वेबसाइट होगी तो आया कि मैंने उसको, उस वेबसाइट को जो है तो मैं एजुकेशन से रिलेटेड में बनाना चाह रहा हूँ, बिजनेस से रिलेटेड में बनाना चाह रहा हूँ, इंजीनियरिंग से रिलेटेड बनाना चाह रहा हूँ। अगर इंजीनियरिंग में भी अगर मैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड बनाना चाह रहा हूँ, मैकेनिकल, तो आपने जिस चीज़ से बनाना है उसको, तो उसका आपने लेआउट तैयार करना है। लेआउट में क्या है कि आप इंजीनियरिंग से रिलेटेड बनाना चाह रहे हैं तो आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का आप पूरे कॉन्टेंट्स में होम में जाएंगे, होम एक आपने उसमें कॉन्टेंट्स देना है। होम में आप जो लिखते हैं, जो भी आपने चीज़ होम में आपने कोई थीम क्रिएट करना है, आप उसका जो बैकग्राउंड है वो बैकग्राउंड भी आप ऐसा उस पर अप्लाई करें कि उसमें इंजीनियरिंग या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग मेंशन हो, मीन उसका जो है तो पीछे बैकग्राउंड होना चाहिए, पिक्चर ग्राफिक्स बिल्कुल इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड होने चाहिए, चाहे वो कोई रोशनी है, बल्ब है, कोई वायर, ट्रांसफार्मर, कोई भी चीज़ है। तो ये सारा आप लेआउट आप पहले से अपने खाका तैयार करना है कि इसमें मैंने यही चीज़ें रखनी है। उसके अलावा मैंने लेआउट्स में जो है तो मैंने जो है तो मैंने इस पर अप्लाई क्या क्या करना है, मेन मैंने इसमें देखना है जी बुक्स, इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड बुक्स, इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड फॉर एग्जांपल मैंने कोई सॉफ्टवेयर है वो सॉफ्टवेयर मैंने उस पर डाउनलोड करना है। तो ये सारी वेबसाइट के ऊपर अपनी सारी चीज़ उस पर मेंशन करनी है। तो ये लेआउट अपने पहले खाका तैयार करना होता है। लेआउट के बाद है कलर। अब कलर, जाहिर सी बात है, कलर एक ऐसी चीज़ होती है कि जो किसी भी चीज़ को अट्रैक्टिव करने के लिए या फिर बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन देने के लिए किसी भी चीज़ के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आपने अब उस वेबसाइट्स के ऊपर कलर भी कुछ ऐसे अप्लाई करने के जब आप ग्राफिक उसमें अप्लाई करो या उसमें जो बैकग्राउंड दो या फिर उसके ऊपर जब टेक्स्ट दो तो टेक्स्ट का कलर हो गया या बैकग्राउंड कलर हो गया वो अच्छा होना चाहिए। मेन अगर आपने पीछे जिस तरह आपने कोई टेक्स्ट दिया, आपने अगर ब्लैक कलर का बैकग्राउंड दिया हुआ है तो उसके ऊपर आप जब टेक्स्ट लिखोगे तो टेक्स्ट ब्लैक, ब्लैक नहीं दोगे उसको कलर, टेक्स्ट को उसका कलर आप वाइट कर दोगे, येलो कर दोगे, कोई और कलर दोगे जो कि उसके ऊपर अच्छा लगेगा। कलर के ऊपर ग्राफिक्स, कलर के बाद है ग्राफिक्स। तो ग्राफिक्स भी यही चीज़ होती है कि आप उसके ऊपर आपने जो है तो आ, उसमें ग्राफिक्स कैसे अप्लाई करने हैं, उसमें पिक, उसकी जो उसमें के ऊपर आपने जो बैकग्राउंड अप्लाई किए हुए हैं या फिर उसमें आपने कोई स्लाइड्स वगैरह अप्लाई की हुई है तो स्लाइड के ऊपर जो पिक्चर लगी हुई है, जो आपने पिक्चर लगाई तो उस क्या है कि उसकी रेजोल्यूशन अच्छी है, आ, उसके ऊपर उसके जो रेजोल्यूशन है उसमें उसके पिक्सल या उसकी जो पिक्चर है वो फटी हुई तो नहीं है, आ, उसमें ग्राफिक्स अच्छे अप्लाई किए हुए हैं, तो ये सारी चीज़ें आपने उसमें भी देखनी होगी। कंटेंट्स में आपने लिखना है, आपने क्या क्या चीज़ें देनी है जी। कंटेंट्स में आपने कंप्लीट आपने इंट्रोडक्शन देखना है, अबाउट अस आपने अपना इंट्रोडक्शन देना है, आ, उसके अलावा आपने अगर इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड है तो इलेक्ट्रिकल के बारे में कंटेंट्स लिखने हैं, उसके अलावा आपने इसके ऊपर जो है तो बटन्स वगैरह जो क्रिएट करने हैं, तो इस सारी चीज़ों के बारे में आपका जहन में होना चाहिए कुछ एलिमेंट्स इसके।
और उसके अलावा फंट है, तो फंट ज़ाहिर बात है फंट के बगैर तो वेबसाइट कंप्लीट होगी नहीं, क्योंकि फंट आपने लिखना है, उसमें टेक्स्ट वगैरह आपने मेंशन करना है, उस टेक्स्ट के ऊपर कलर कौन सा अप्लाई करना है, उसको बोल्ड कहाँ कहाँ से करना है, हेडिंग किस तरह की अप्लाई करनी है, तो ये सारी चीज़ें आप एक डिजाइनिंग के जो एलिमेंट्स होते हैं ये उस पर आ जाते हैं। ग्राफिक्स में, ग्राफिक्स जो होता है, ग्राफिक्स में आप पिक्चर, वीडियोस भी एक ग्राफिक्स है, वीडियोस आपने कौन सी अप्लाई करनी है, आ, उसमें वीडियोस कौन कौन सी रखनी है, वीडियोस के ग्राफिक्स कौन से होने चाहिए, उसको फॉर्मेट कौन सा होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें आपके एलिमेंट्स आते हैं वेब डिजाइनिंग के। अब देखें जैसे कि अब सामने आपको एक वेबसाइट नज़र आ रही है, अब इस वेबसाइट के ऊपर आप देखें एक कंपनी नेम सबसे ऊपर लिखते हैं। फॉर एग्जांपल आपने जिस कंपनी से रिलेटेड आपने वेबसाइट बनाई है, जो भी आपने, आप लिखते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, तो उसकी वेबसाइट है। अब उसमें होम हो गया, सोल्यूशन, ब्लॉग, ये सारी चीज़ें जो इसके कुछ कंटेंट्स, कुछ बटन्स क्रिएट किए हुए, नेविगेशन भी कहा जाता है। उसके अलावा इसमें ग्राफिक्स कैसे अप्लाई है, इसमें टेक्स्ट का देखें कलर कौन सा है, और हाउस होल्ड डिज़ाइनर जो है तो इसका क्या है। तो एक सिविल, एक फॉर एक सिविल इंजीनियर है, सिविल की एक उससे रिलेटेड एक यहाँ पे मटेरियल वगैरह अप्लाई किया हुआ है, इस पर आप देखें तो उससे रिलेटेड एक साइट बनी हुई है। तो ये देखिए उसका कलर कैसा है, इस पर क्या क्या चीज़ अप्लाई है। अगर यही जो वेबसाइट का ये जो मैंने ये जो इसका मैंने पिक्चर लिया, अगर ये पिक्चर में पीछे जो मेरे पास बैकग्राउंड है, जो स्लाइड्स का बैकग्राउंड है, अगर इसका कलर होता है येलो, उसके ऊपर अप्लाई करता हूँ तो ये आपको बहुत अजीब सी लगती। तो देखिए इसका आप कलर भी इससे मैच हो रहा है तो आपको अच्छी लग रही है इस तरह। तो आप इस तरह भी अपने ग्राफिक भी अपने अच्छे रखने होते हैं वेबसाइट के। तो fundamental of internet and W W W concept क्या होता है, तो उसके लिए उसमें हम उसके कॉन्सेप्ट देखते हैं। तो कॉन्सेप्ट में सबसे पहले वेब, तो वेब क्या होता है? तो वेब होता है कि जब आप काफ़ी सारे कंप्यूटर को आपस में इंटरकनेक्ट करते हो तो आप उसको वेब कहते हो। अब वेब किस लिए आप इंटरनेट कनेक्ट कर, इंटरकनेक्ट कर रहे हो कि आपने अपने डेटा, अपने रिसोर्सेज वगैरह शेयर करने के लिए आप उसे इंटरकनेक्ट करोगे तो उसको आप वेब कहोगे। और वेब जो होता है, कहता है the web is a part of internet consistent of various computer exchanging web pages. तो वेब जो होता है इसके थ्रू आप काफ़ी सारी वेबसाइट्स के जो पेजेस वगैरह होते हैं उनको आप इंटरचेंज करते हो या उसको एक्सचेंज करते हो, तो उसको आप क्या कहते हो, वेब पेजेस को कहा जाता है। वेब साइट के ऊपर जब आप उसमें काफ़ी सारे पेजेस लगाते हो, उसमें पेजेस, एक वेब का जो पेज है, होम का पेज आ गया जी, अबाउट अस का पेज आ गया, तो इनको आप पेजेस कहते हो जो कि आपके काफ़ी आपके ये जो इंटरनेट से कनेक्ट किए हुए होते हैं, तो इसको आप वेब पेजेस कहते हैं। उसके बाद W W W mean world wide web क्या होता है, तो वर्ल्ड वाइड वेब क्या होता है, डब्ल्यू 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 इसका मतलब होता है कि the part of internet that store information in multimedia from that sound, photos and videos as well as that as well as text and make the exchange of information easily. कि आपने डब्ल्यू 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 मतलब वर्ल्ड वाइड वेब का फंक्शन ये होता है कि इसमें आप इंटरनेट के ऊपर जब आप कोई भी स्टोरेज मीन आपने कोई साउंड्स उसमें अप्लाई किए हुए हैं, साउंड रखे हुए हैं अपने अपनी वेबसाइट के ऊपर, फोटो रखे हुए हैं, वीडियोस वगैरह रखी हुई हैं, किस चीज़ के लिए आप अपनी इंफॉर्मेशन को चेंज एक्सचेंज करने के लिए, मीन कि मैं आप अपनी कंपनी है, आपकी फॉर एग्जांपल आप उस कंपनी, कंपनी की मार्केटिंग करना चाह रहे हो, उसके बारे में इंफॉर्मेशन जो जो है आप देना चाह रहे हो ऑल ओवर द वर्ल्ड, तो आप वो W W world wide web के ऊपर आपने वो अप्लाई करनी है। आई मीन आपने वेबसाइट बनाओगे तो उस वेबसाइट के थ्रू आपकी कंपनी जो है उसकी मार्केटिंग हो रही होगी। तो वो मार्केटिंग आप चाहे साउंड की मदद से, फोटोज़ की मदद से, वीडियोज़ की मदद से आप देना चाहो तो आप इसके थ्रू आप दे सकते हो। तो तकरीबन जो है तो पूरी दुनिया में तकरीबन उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में जो इंटरनेट के थ्रू या वेबसाइट्स बनी हुई थी उसके थ्रू जो कंप्यूटर कनेक्ट थे, वेबसाइटें काफ़ी सारी बनी हुई थी, उसके साथ जो कंप्यूटर कनेक्ट थे तो वो तकरीबन 82 मिलियंस थी। और आज के दौर में जो है ये तकरीबन 2003 में ये 300 मिलियन तक आ गए। मीन 300 मिलियन कंप्यूटर जो है वो इंटरनेट से कनेक्ट हो गए। और अब तो दो हज़ार टू थाउजेंड फिफ्टीन है, टू थाउजेंड फिफ्टीन में तकरीबन ये थाउजेंड मिलियन से भी अबाव कंप्यूटर कनेक्ट हो चुके हैं, क्योंकि आजकल का दौर है ही इंटरनेट का दौर है, टेक्नोलॉजीज का दौर है। और देखिए यहाँ पे कहते हैं how does the W W W work, के W W world wide web जो है वर्क कैसे करती है, ये कैसे काम करती है। कहते हैं वेब या information store in document called web page. आपकी जो वेब, आपकी जो इन्फॉर्मेशन जितनी भी होती है वो जिसमें स्टोर किए जाते हैं उनको वेब पेज कहा जाता है। वेब पेज फाइल जो होती है ये जो डेटा को स्टोर करते हैं इनको वेब सर्वर कहा जाता है। मीन आपका डेटा जितना भी है जो वेबसाइट के अंदर जो स्टोर है या वेब पेजेस में जो डेटा स्टोर है वो बेसिकली आपके वेब सर्वर में स्टोर है। और computer reading the web page are called web client. जो कंप्यूटर वेब पेज को पढ़ते हैं, मीन अगर मैंने किसी की वेबसाइट पढ़नी है, मैं किसी की वेबसाइट में देख रहा हूँ, उस पर उस पर पढ़ रहा हूँ, तो मैं उस वेबसाइट का क्लाइंट हूँ। तो जो कंप्यूटर इस वेबसाइट को जाके पढ़ते हैं या जिस वेबसाइट पे जाते हैं तो उन्हें क्लाइंट कहा जाता है। और web client view the pages with a program called the web browser. और जो क्लाइंट जिस चीज़ के थ्रू उन पेजेस या उस वेबसाइट में एंटर होते हैं तो उसको वेब ब्राउजर कहा जाता है। और पॉपुलर जो वेब ब्राउजर है वो इंटरनेट एक्सप्लोरर है, फायरफॉक्स है, गूगल क्रोम है, इसके अलावा भी सफारी वगैरह है, और भी काफ़ी सारे ब्राउजर हैं, और ओपेरा मिनी है, और भी इसके अलावा काफ़ी सारे ब्राउजर हैं। यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर का फंक्शन क्या होता है? यूआरएल। यूआरएल बेसिकली ऐसी चीज़ होती है कि जो आपकी वेबसाइट्स को वेबसाइट पे एंटर होने का एक जरिया होता है। अब मतलब लोकेशन, आपने वेबसाइट जो है उसके अंदर एंटर होने का एक जरिया होता है। URL stand for uniform resource locator. It is also called website address, इसको वेबसाइट एड्रेस कहते हैं। तो ये यूआरएल जो होता है ये हर एक वेबसाइट का एक अपना एड्रेस दिया जाता है जिसके थ्रू आप इसमें एंटर हो सकते हैं। जैसे कि हर एक इंसान का नाम होता है, इसी तरह एक वेबसाइट का भी नाम होता है कि आपने इस वेबसाइट के अंदर आपने जाना है। उस वेबसाइट को आप डोमेन कहते हैं, उस जो नाम आप वो लेते हैं उसको आप डोमेन कहते हैं।
डोमेन के थ्रू लेते हैं आप वो नाम। अच्छा, इसके अलावा ये जो यू आर एल जो होता है ये काफ़ी सारी चीज़ों पे से काफ़ी सारी चीज़ों का से मिलके बनता है। उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, एक वेब प्रोटोकॉल होता है जो आप नाम लेते हैं, जैसे हमारा नाम है फॉर एग्जांपल जैसे कॉम होती है, किसी इंसान के नाम के साथ कॉम लगी हुई होती है, उसका नाम होता है, उसके बाप का नाम होता है, तो ये कंप्लीट एक एड्रेस है। इसी तरह जो है तो यू आर एल का फंक्शन भी यही होता है कि आपकी वेबसाइट का नाम क्या है, वेबसाइट कहाँ की है, फाइल आपकी कौन कहाँ पे सेम है। इसमें फॉर एग्जांपल आपने एक वेबसाइट आपने ली है, आ, कोई भी website W W W dot diploma, आगे for example slash home page या स्लैश लिखा उर्दू ट्यूटोरियल, तो उर्दू ट्यूटोरियल आपका पेज आ गया, पीछे वेबसाइट आ गई। तो इसके अलावा इसमें जो तो कंप्लीट ये इसमें कुछ काफ़ी सारी पार्टीशंस की हुई होती है, उसके थ्रू आपकी वेबसाइट सामने आ जाती है। अब यहाँ पे कह रहा है the web page, the web protocol, the name of web page, the directory और folder of the server, the file within the directory, file कौन सी है डायरेक्टरी में। तो ये सारी चीज़ें हम आगे की जो ऐसे इसे नेक्स्ट तकरीबन इसके थर्ड नंबर पे जो स्लाइड है उसके ऊपर कंप्लीट इसकी एग्जांपल्स दी हुई है, उसके ऊपर हम काम करेंगे। जैसे कि यहाँ पे नीचे भी एग्जांपल दी हुई है, कहता है W W W dot P T V dot net dot P K website है। वेब सर्वर क्या होता है? वेब सर्वर एक ऐसी चीज होती है जो एक स्पेसिफिक हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर से मिलकर एक कंप्यूटर या सर्वर बनाया जाता है, जिसमें आप अपनी वेबसाइट को अपलोड करते हो। आपकी वेबसाइट जहां पे सेव रहती है, महफूज रहती है, उसको आप वेब सर्वर कहते हैं। वेब सर्वर जो होता है, आप जब वेबसाइट में आप यूआरएल आप या फिर आप अपनी वेबसाइट का एड्रेस देते हैं तो वो एड्रेस डायरेक्ट वेब सर्वर में जाता है और वेब सर्वर से वो वेबसाइट आपके सामने ओपन होती है। ये वेब सर्वर को रिक्वेस्ट सेंड करता है और वेब सर्वर से वो वेब पेज सामने ओपन हो जाता है। वेब पेज या हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स क्या होता है? कहते हैं web page documents on web consisted of HTML file, HTML file से रिलेटेड होता है। द होम पेज और वेलकम पेज, और इसको द होम पेज या वेलकम पेज कहते हैं। जब आप वेब पेज के ऊपर कोई भी एड्रेस लिखते हो तो आपके पास बाय डिफॉल्ट जो एड्रेस सामने जो चीज़ सामने ओपन होती है, अगर आपने सही लिखा है तो जो सामने चीज़ ओपन होगी तो उसको आप होम पेज कहते हो। होम पेज के बाद आगे इसके काफ़ी सारे पेजेस होते हैं, वो आपको यहाँ पे नीचे एग्जांपल दी हुई है, जो कि इससे पहले वाले पिछली स्लाइड में से मैंने कहा था, मैंने आपको नेक्स्ट स्लाइड में इसके ऊपर कंप्लीट डिटेल्स आपको बताऊंगा। द होम पेज और वेलकम पेज कहते हैं is the main page of first screen you see when you access a website. जब आप वेबसाइट को ओपन करते हो, जब उसमें आप एक्सेस करते हो तो आप पास ये फर्स्ट पेज जो ओपन होता है उसको होम पेज या वेलकम पेज भी कहते हैं। कहते हैं website and home page tends to be used interchangeably Also site may have many pages, कि आपकी साइट से काफ़ी सारे पेजेस हैं, लेकिन आप डायरेक्ट जब आप पेज को ओपन करते हो तो वो आपकी वेबसाइट जब ओपन होती है तो उसमें होम पेज ही ओपन होता है। For example H T T P slash back slash W W W dot H E C dot E D U dot P K slash scholarship dot H T M L. अब इस पूरे की पूरी वेबसाइट के ऊपर हमने कंप्लीट में डिटेल में नीचे दिया हुआ है, कहता है in the above example H E C dot E D U dot P K is a website. ये वेबसाइट का नाम है H E C dot E D U dot P K, ये एक वेबसाइट का नाम है, आर डोमेन या डोमेन का नाम है, and scholarship dot H T M L web page का नाम है। और आगे जो लिखा है scholarship dot H T M L, ये एक वेब पेज, उसी वेबसाइट में एक वेब पेज बना हुआ है स्कॉलरशिप के नाम से, ये उसका नाम है। तो यहाँ तक आप समझ ही होंगे, जैसे कि होम है, होम के बाद अगर अबाउट अस में जाते तो यहाँ पे slash about us dot H T M L लिखा होता, मेन कि ये अबाउट अस जो है ये उस पेज का नाम है जो उस वेबसाइट में ओपन है। आपने उस पेज पे क्लिक किया तो आपके पेज का नाम भी साथ में स्लैश में ओपन हो गया। वेबसाइट लोकेशन या हाइपर लिंक डॉक्यूमेंट्स, अब लोकेशन कहाँ पे, लोकेशन इसकी क्या होती है और हाइपर लिंक डॉक्यूमेंट्स क्या होते हैं। कहते हैं जिस जब आप किसी भी प्लेस या किसी भी साइट पे विजिट करते हो तो उसको वेबसाइट कहा जाता है। और ये जो साइट्स होती हैं ये तकरीबन आपके पास जो ये साइट्स हैं ये एक करोड़ एक करोड़ दो लाख पचास हजार के करीब वेबसाइट्स बनी हुई हैं। और यहाँ पे आगे लिखा हुआ है, कहते हैं कि a website is internet location of a computer or server on which a hyperlink document is stored. Website एक ऐसे इंटर एक ऐसी लोकेशन ऐसी चीज़ पे पड़ी हुई होती है जिसको आप सर्वर कहते हैं, और ये जो सर्वर होता है इसमें डॉक्यूमेंट स्टोर किए जाते हैं। सर्वर के अंदर डॉक्यूमेंट स्टोर होता है, जैसे आपको कंप्यूटर के अंदर हार्ड डिस्क होती है, हार्ड डिस्क में आप डॉक्यूमेंट स्टोर करते हो, इस तरह पूरी दुनिया की वेबसाइट है, पूरी दुनिया का जो डेटा है वो एक सर्वर होता है जिसके अंदर वो स्टोर किया जाता है, उसको सर्वर को कहते हैं, वेब सर्वर उसको कहा जाता है। Any person in the world who know the website address can access it. For example P V T dot net dot P K, P T C L. अब जो आप डोमेन लेते हो उस डोमेन में P V T, P T V dot net dot P K या फिर P T C L dot com dot P K and V U virtual university का एक है dot E D U dot P K, इस तरह के उसमें वेबसाइट्स के लिए इस तरह के आप यूज़ करते हो यू आर एल डोमेन आप ऐसे यूज़ करते हो। तो वेब ब्राउज़र जो होता है, वेब ब्राउज़र क्या होता है? वेब ब्राउज़र जो होता है, वेब ब्राउज़र एक ऐसी चीज़ होती है, a web browser or simply browser is a graphical user interface software that display of web documents and to jump from one page to another page. Web browser एक ऐसी चीज़ होती है जो कि आपके डॉक्यूमेंट्स, आपकी जो वेबसाइट है उस वेबसाइट में एंटर होने का एक जरिया है जिसको आप वेब ब्राउज़र कहते हैं। और वेब ब्राउज़र जो होता है कहता है and interpret HTML codes including text, image, hyper text link, JavaScript and Java applets. कि वेब ब्राउज़र के ऊपर ये सारे काम जो आप वेबसाइट में आपने जावास्क्रिप्ट अपने अप्लाई किया हुआ है, आपने टेक्स्ट अप्लाई किया हुआ है, अपने वीडियोस अप्लाई की हुई है, तो ये सारी चीज़ें उस वेब ब्राउज़र के थ्रू आप एक्सेस एक्सेस कर सकते हो, आप उस वेब ब्राउज़र के थ्रू आप ओपन कर सकते हो। The main browser are Netscape Navigator, जो ब्राउज़र है मेन जो ब्राउज़र ज़्यादातर यूज़ होते हैं वो नेटस्केप नेविगेटर एक ब्राउज़र का नाम है, माइक्रोसॉफ्ट इंटरनेट एक्सप्लोरर है, फायरफॉक्स है और सफारी वगैरह है, गूगल क्रोम है और ओपेरा मिनी वगैरह ये ब्राउज़र इसमें यूज़ किए जाते हैं, तो इनका नाम होता है ब्राउज़र। तो ये था जी आपका इंट्रोडक्शन टू वेब डिज़ाइनिंग और उससे रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट थे कि यूआरएल क्या है, डब्ल्यू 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 क्या होता है, पेज क्या होता है, वेब पेजेस क्या होते हैं, वेब सर्वर क्या होता है, इसके ऊपर हमने आज डिस्कस किया। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस लेसन की समझ आई होगी और आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता चल गए होंगे। और इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं तो उसके लिए आप इंटरनेट में आप सर्च कर सकते हैं। आप गूगल के थ्रू आप सर्च करें, जिस चीज़ के बारे में आपने ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आप उसको सर्च करके उसके ऊपर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो अब इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में मिलेंगे HTML फाइव और CSS3 का इंट्रोडक्शन लेके। नेक्स्ट लेसन में हम HTML फाइव क्या होता है, CSS3 क्या होता है, इसके ऊपर हम इंट्रोडक्शन का करेंगे। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।